हमारी पूरी मेहनत बेकार हो जाती है। साल भर में एक बार इसमें उपस्थित होने का मौका।
और इतना मेहनत के बाद इतना कष्ट से गए हैं, फिर रास्ते में आते तो पता चला कि
बहुत दुख होता है, ठीक है। सबसे बड़ी वो पूर्णता नहीं हो पाता, लेकिन मीडिया का एक बहुत बड़ा रोल।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, Live Nation7 में आपका स्वागत है। मैं शादाब मलिक। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। bpsc 67th pt की परीक्षा का क्वेश्चन पेपर लीक हुआ और उसके बाद अभ्यर्थियों को कितनी फजीहत उठानी पड़ी, क्योंकि परीक्षा देने के बाद वो परीक्षा रद्द कर दी गई। ऐसे में हमारे साथ बात करने के लिए देखिए आप किस तरह से अभ्यर्थी यहाँ खड़े हैं, क्योंकि इनके अंदर आक्रोश है। किस बात को लेकर ये ज़्यादा आक्रोशित है, हम इनसे बात करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा खुशवंत कुमार तिवारी नाम हुआ।
खुशवंत, आपकी का सेंटर कहाँ था?
मेरा सेंटर छपरा सारण था।
तो जब आपने परीक्षा दिया तो आपको कब पता चला कि पेपर लीक हो गया?
हमें जस्ट परीक्षा के आधे घंटे पहले अब पता चला कि परीक्षा की जो पेपर है वो लीक हो चुकी है।
अच्छा, आपको परीक्षा से पहले पता चल गया था?
जी।
तो फिर किस तरह क्या क्या लगा आपको जब आप तैयारी करके जाते हैं और इस तरह की घटना घटती है?
हमारी पूरी मेहनत बेकार हो जाती है। साल भर में एक बार इसमें उपस्थित होने का मौका मिलता है और उसके बाद इस तरह के कारनामे देखने को मिलते हैं, जिस पर बिहार सरकार का हमेशा से एक लचर रवैया रहा है। पिछले बार भी ये घटना देखने को मिली थी, लेकिन इस पर औरंगाबाद के परीक्षा पत्र को कैंसिल करके पपूती कर दी गई थी और बल्कि पूरे बिहार भर में यह परीक्षा की पेपर लीक हुई थी और इस बार भी उसी प्रकार से देखा गया है।
आपका नाम?
मेरा नाम राहुल कुमार चौधरी हुआ।
कहाँ सेंटर था आपका?
मेरा मोतिहारी में।
क्या कहना चाहते हैं इस तरह से पेपर लीक होता है जब आप साल भर दो साल तैयारी करते हैं और उसके बाद कोई परीक्षा देते हैं और परीक्षा का पेपर लीक हो गया मालूम होता है?
यही कहना चाहते हैं कि बहुत असंतोषजनक चीज़ है ये, इसको सुधार किया जाए, ठीक है। हम लोग साल भर मेहनत किए हैं और इतना मेहनत के बाद इतना कष्ट से गए हैं, फिर रास्ते में आते तो पता चला कि वायरल हो गया क्वेश्चन।
आपको कब पता चला?
हमको तो एग्ज़ाम देने के आधा घंटा बाद पता चला था।
एग्जाम से सेंटर से निकलने के बाद?
हाँ, आधा घंटा बाद पता चला वो वायरल हो चुका है।
तो उतनी देर तो आप ये सोच रहे होंगे कि मेरा कैसा गया पेपर या कितना हमने सवाल का आंसर किया।
मेरा क्वेश्चन पेपर बढ़िया गया था, लगभग नाइन्टी प्लस था मेरा, ठीक है। तो खुश थे कि चलो हो जाएगा, लेकिन पता चला तो बहुत दुख हुआ। अब तो इच्छा नहीं कर रहा कि जाके एग्ज़ाम दे दोबारा, क्या करें।
कहाँ सेंटर था आपका?
मोतिहारी नजीबुल्ला स्कूल था।
कितना खर्च हुआ?
मेरा लगभग दो हज़ार खर्च हो गया।
दो हज़ार रुपया जाने आने में खर्च हुआ।
जी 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 बिल्कुल एकदम।
आपका नाम?
रजनीकांत पटेल।
रजनीकांत जी, कैसा लगा जब आपको ये खबर मिली कि पेपर लीक हो गया?
जी। ये तो देखिए हम पैंसठवीं में भी दिए थे, छियासठवीं में भी दिए और सड़सठवीं में भी दिए। तो ये पेपर लीक होने की संभावना हर बार देखी गई है। इस बार भी इस नहीं नहीं छियासठवीं में भी लीक हुई थी और पैंसठवीं में भी हमने देखा था, कुछ क्वेश्चन आए थे लेकिन उतना ज़्यादा मामला तूल नहीं पकड़ा है, लेकिन इस बार मामला ज़्यादा तूल पकड़ा है।
मगर bpsc में तो ऐसे मतलब इस बार बड़े इस बार मीडिया ने ज़्यादा उछाला।
हाँ, मीडिया ने ज़्यादा उछाला और सोशल मीडिया का ज़्यादा ज़्यादा इसमें भूमिका रहा। तो अच्छी बात है, ऐसे क्वेश्चंस को लीक जो हो रहा है इसको रोका जाना चाहिए, जितना ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि स्टूडेंट के फेवर में होगा यह, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स अच्छे स्टूडेंट्स इसमें मार खा जाते हैं।
कितने दिन से तैयारी कर रहे हैं?
हम तो लगभग चार साल से तैयारी कर रहे हैं।
चार साल तैयारी करने के बाद जब परीक्षा देते हैं और इस तरह की घटना होती है तो कितनी निराशा होती है?
बहुत ज़्यादा निराशा होती है, उससे ज़्यादा गार्जियन का प्रेशर भी बढ़ने लगता है ऊपर से।
गार्जियन का प्रेशर। आपका कितना खर्चा आया?
मेरा तो लगभग डेढ़ हज़ार खर्चा आया।
डेढ़ हज़ार रुपया। आपका नाम?
मेरा नाम ओंकार कुमार है।
ओंकार, कहाँ सेंटर था आपका?
मेरा आरा डिस्ट्रिक्ट सेंटर था, डीएवी पब्लिक स्कूल।
अच्छा, सेंटर वही, ज़िला वही था,
जिला वही था, सेंटर वो नहीं था, सेंटर मेरा थोड़ा सा दूर था उससे।
तो आपको कब पता चला कि परीक्षा का पेपर लीक?
जब एक, हम जब एग्ज़ाम दे करके बाहर निकले तो देखे कि सोशल मीडिया पे बहुत सारे क्वेश्चन वायरल हो रहा है, जो कि साढ़े ग्यारह बजे ही पोस्ट किया गया था। तो फिर थोड़ा सा अपसेट हुए कि ये तो फिर सारा मेहनत पे पानी फिर जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी मैं तीन बार मेंस लिख चुका हूँ, तो हमको bpsc का मतलब मेन फोकस bpsc पे है, और इस तरह से यदि क्वेश्चन बार बार वायरल हो जाता है तो मेन जो मेरिट वाले स्टूडेंट होता है उसको बहुत ज़्यादा नुकसान होता है।
ये तो मीडिया में इतना ज़्यादा मामला ने तूल पकड़ा, मीडिया हाइप हुआ कि कैंसिल हो गया, वरना
हाँ, मीडिया के लिए, मीडिया को इसके लिए हम लोग धन्यवाद भी देते हैं कि चलिए कम से कम अब मेरिट वाले स्टूडेंट के लिए धोखा नहीं होगा।
कितना खर्चा है आपका?
मेरा तो लगभग हज़ार रुपया खर्चा आ, आ ही गया था।
हज़ार रुपया आ गया। आपका नाम?
विश्वजीत कुमार।
विश्वजीत, कितने दिन से तैयारी कर रहे हैं?
दो साल से।
दो साल से तैयारी कर रहे हैं, जब इस तरह की घटना होती है तो कैसा लगता है?
देखिए, बहुत दुख होता है, ठीक है। सबसे बड़ी बात है कि ये बिहार का सबसे बड़ा एग्जामिनेशन है और इसमें इस तरह के मैटर आना, इस तरह पेपर लीक करना एक बहुत शर्मिंदा वाली बात है सरकार के लिए। अब छोटे मोटे एग्जाम में यदि लीक होता है तो ज़्यादा दुख नहीं होता है भाई, ग्रुप डी सब, लेकिन ये बिहार का सबसे बड़ा एग्जामिनेशन है पब्लिक सर्विस कमीशन, और इसमें इस तरह पेपर लीक होने का मतलब है कि एडमिनिस्ट्रेशन व्यवस्था जो है पूरी तरह ध्वस्त है। प्रशासन के पास इस तरह का एक्टिविटी देने के लिए कितनी तरह तैयारी की जाती है, कितने साल से लोग प्रिपेयर होता है, उसके बाद आपके पास पेपर लीक हो जाता है, तो क्या उम्मीद की जा सकती है सरकार से? इसका मतलब है यहाँ पर प्रशासन है कि जो फेल है, जो जिसको दिया गया इस बात पर बोलने के लिए कि भाई जितनी समस्या है, अब जो लड़के फुल डेडिकेशन से पढ़ाई कर रहे हैं, अब जिसका सपना था, एक तो एज भी फैक्टर करता है, जनरल जनरल वालों के लिए एज भी एक लिमिटेड है, तब उस एज में यदि नहीं है, एज ख़त्म हो रहा है, समय पार हो रहा है, नहीं मिलेगा मौका, उससे बहुत ज़्यादा निराशा होगी। तो सरकार को चाहिए कि इस एग्जामिनेशन को जो है मतलब दुरुस्त करे और ऐसा मतलब करवाए एग्जाम की किसी तरह की धांधली ना हो। और धांधली होने के पीछे ये नहीं कि पहले भी होती रही है, ठीक है, लेकिन मेरा मानना, आपने कभी सुना है कि यूपीएससी का पेपर लीक हुआ? क्यों नहीं होता है भाई? वहाँ भी उस एग्जामिनेशन के लिए भी सेक्रेटरी होते हैं आईएएस लेवल, और यहाँ भी जो एग्जाम कंडक्ट है उसमें भी सेक्रेटरी लेवल के लोग होते हैं, तो ऐसा क्यों हो जा रहा है? इसका मतलब कि लचीलापन आ रहा है और प्रशासन इसके लिए जिम्मेदार है पूरी तरह से। ये तो मीडिया था कि इतना उछाल दिया तो लोगों पर, तो हमको लगता है कि कैंसिल भी होता तो या आरा में हुआ था या और कुछ जगह पर हुआ, उसको कैंसिल करता पूरी।
जैसे पहले औरंगाबाद का हुआ।
हाँ हाँ, वो पूर्णता नहीं हो पाता, लेकिन मीडिया का एक बहुत बड़ा रोल रहा कि ऐसा नहीं हुआ कि पूरी तरह रद्द हो गया, जिससे कि समस्या तो है, लेकिन कम से कम ये भी है कि कम से कम वैसे लड़के नहीं होकर जाएंगे जो कम से कम कहते हैं कि सेटिंग या कुछ मतलब को कमज़ोर बच्चा भी उससे बाजी
जैसे पहले हुआ था।
आप bpsc की तैयारी करते हैं, मगर क्या अगर बीएसएससी कोई वैकेंसी निकालेगी तो भरेंगे, जैसे सचिवालय सहायक का निकला हुआ है?
मार जाता है। देखिए बिल्कुल तीसरा का एम्प्लॉयमेंट उस पर भरा जाएगा, ठीक है, क्योंकि समस्या देखने को मिले, एक लिमिटेड सीट होता है, हम लोग पास जो जो संख्या है उसका दूसरा नहीं, आदमी चाहता है किसी प्रकार का एक रोजगार हो, ठीक है।
तो बिहार में आपको लगता है कि कोई भी आयोग ऐसा है जो सही तरीके से एग्जामिनेशन वैकेंसी निकालता है, एग्ज़ाम लेता है, उसके बाद रिजल्ट देता है?
तो
और
देखिए अब अभी मैं तत्काल की बात करूँ तो बिहार से भी फेल है, क्योंकि आप देख रहे हैं चौदह वाला बहाली जो था अभी तक इंटर वाला कंप्लीट नहीं किया है, ठीक है। और जैसे दरोगा वरोगा का हो रहा है, सिपाही का, ये लोग है कम से कम कम ज्वाइन करवा दे रहा है, ये बढ़िया है कि मतलब पिछला साल एग्जाम लिया रिटर्न करके अभी अभी मेंस का रिजल्ट आया दरोगा का, तो ये सब मतलब ये नहीं कि हर तरह से नहीं, पूर्णता कहीं भी सेटिस्फेक्शन नहीं होते, लेकिन सबसे बड़ी बात है कमीशन के लेवल में जो पेपर लीक होना, ये सबसे बड़ा दुर्भाग्य की बात है बिहार के लिए, ये बिहार के दुर्भाग्य की बात है।
ये
आदरणीय nitishkumar जी को सब सोचना चाहिए कि नहीं ये एग्जाम में, क्योंकि इसी पे बिहार की बात नहीं, ये पूरे इंडिया में इसका इंडिकेशन जाएगा कि bpsc का एग्जाम भी, तो आप तो इंडिया में पूरे और स्टेट भी तो एग्जाम, कितने स्टेट का आप सुनते हैं कि हर बार लीक कर जाता है, नहीं होता है, ठीक है।
पूरा इंडिया से भी आता है एग्ज़ाम देने के
कुछ बिहार में ज़्यादातर हो चुका है।
बिहार में ये आम होता है।
अब बिहार में और भी एग्जाम का जो होता है, जो मतलब क्या करते हैं, मतलब लीक कर जाता है पेपर, ठीक है।
लीक का तो ऐसा ट्रेंड चल गया है ऐसे।
इसके लिए सरकार को चाहिए कि बिल्कुल दमदार तरीके से एग्जामिनेशन की तैयारी, मतलब जो क्वेश्चन बनाया जाता है उस पर धांधली ना हो, और प्रत्येक जहाँ भी एग्जाम का सेंटर देता है वहाँ के प्रचार से लोग मीटिंग करें कि किसी तरह कोई कैमरा का व्यवस्था हो, ठीक है, प्रत्येक वैसे स्कूल में दे जहाँ पर कैमरा हो, ठीक है, गार्ड की व्यवस्था हो। बहुत ज़्यादा देखा जाए कोई है ही नहीं। मैं अपना ही बात करूँ, मेरा सेंटर होम टाउन में ही था, ठीक है, मैं देख रहा था बगल में ही बताया जा रहा है क्वेश्चन बैठा हुआ, मतलब किस किस तरह का एग्जाम।
तो ये बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि बिहार का सबसे बड़ा आयोग है bpsc, बिहार के सबसे बड़े पद के लिए वो परीक्षा लेता है। ऐसे में क्या लगता है कि इस आयोग में ऐसी घटना घटना?
ये बहुत दुखद है और हम युवाओं के लिए खास कर बहुत दुखद बात है। और इससे हमारी जो पीछे की जनरेशन है उसके जो प्रतियोगी परीक्षाएं की जो भी संस्थाएं हैं उसमें अब दीमक लग गया है। बिहार के जो भी संस बड़ी बड़ी संस्था है, bpsc है, बीएसएससी है, उसमें दीमक लग चुका है और इस दीमक को मारना होगा। ये शिक्षा रूपी माफिया है, इसको मारना होगा, इसको ख़त्म करना होगा। इसके लिए हम युवा आगे आ रहे हैं और युवाओं की ही महत्वपूर्ण भूमिका रही इसको उजागर करने में। सोशल मीडिया इसमें बहुत बड़ा भूमिका निभाया है।
चूँकि बात यह है कि मात्र क्वेश्चन आउट करने और ये इसका प्रश्न पत्र वायरल होने से समस्या नहीं है। समस्या है कि उन बच्चों को आगे के आगामी परीक्षा में बैठने से भी कोई मतलब नहीं है, साक्षात्कार या मुख्य परीक्षा से उनका कोई मतलब ही नहीं है। यह बिहार सरकार की जो योजना है पचास हज़ार रुपये की जो एस टी एस सी को जो स्कॉलरशिप के तहत दिया जाएगा, और पंद्रह अगस्त को जो पिछले साल दो इक्कीस में ये घोषणा की गई थी कि महिलाओं को पचास हज़ार की राशि अब दुगनी होकर के एक लाख रुपए सभी वर्गों के महिलाओं एवं लड़कियों को दिया जाएगा और अन्य राज्य की महिलाओं एवं लड़कियों को भी छूट दिया जाएगा पीटी पास करने पे।
जो पीटी पास करेंगे। ये अपने आप में बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है, ऐसा इनका कहना है।
यही सारा माजरा।
आपको बता दें कि बिहार देश का सबसे युवा प्रदेश है और बिहार ही ऐसा प्रदेश है जो बेरोज़गारी में अभी तीसरे पायदान पर है, मगर अगर ये हालात रहे तो वो दिन दूर नहीं जब बिहार देश में पहला स्थान बेरोज़गारी में ले आएगा। और ऐसे में जब इस तरह की घटना होती है, जब बिहार लोक सेवा आयोग जैसे आयोग संवैधानिक संस्थान से क्वेश्चन पेपर लीक होने का मामला सामने आ जाता है, तो कहीं ना कहीं निराशा होती है उन अभ्यर्थियों को जो अभ्यर्थी सालों से तैयारी कर रहे हैं इस उम्मीद से कि अधिकारी बनेंगे, मगर अधिकारी बनने की इस उम्मीद को तब पानी पड़ जाता है जब वो परीक्षा देकर बाहर निकलते हैं और पता चलता है कि पेपर लीक हो गया। ऐसे में ज़रूरत है कि सिर्फ कैंसिल कर देना एग्ज़ाम को ये कोई समाधान नहीं है, बल्कि उस जड़ तक पहुंचना ज़रूरी है जिस जड़ की वजह से ये मामला उजागर, ये मामला निकला है, इस तरह की हरकत हुई है। और सबसे बड़ा सवाल है कि जो अभ्यर्थी आर्थिक स्थिति जिनकी अच्छी नहीं है, जो 2000-3000 रुपये खर्च करके परीक्षा देकर आए हैं, उनका क्या होगा? क्या उन्हें अगली परीक्षा जब दोबारा ली जाएगी तो उन्हें सरकार अपने खर्चे पर परीक्षा केंद्र तक पहुंचाएगी? ये एक बड़ा सवाल है, जवाब सरकार को देना चाहिए। बने रहे हमारे साथ, देखते रहे हमारा वीडियो। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल Live Nation7 को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें, साथ ही साथ ट्विटर हैंडल पर हमें फॉलो जरूर करें। धन्यवाद।